नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand sthapna Divas में शामिल नहीं होंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, देवघर का कार्यक्रम भी रद्द। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 15 नवंबर को Jharkhand sthapna Divas के अवसर पर आयोजित होने वाले मुख्य कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगी। रविवार को शाम में अचानक उनके कार्यक्रम में व्यापक बदलाव किया गया है। इसके तहत राष्ट्रपति का देवघर जाने का भी कार्यक्रम रद्द हो गया। राष्ट्रपति अब सिर्फ खूंटी के निर्धारित कार्यक्रम में ही शामिल होंगी। इसकी जानकारी राष्ट्रपति भवन से राज्य सरकार को दी गई। हालांकि खबर लिखे जाने तक राज्य सरकार के पदाधिकारी राष्ट्रपति के मुख्य कार्यक्रम में शामिल होने को लेकर राष्ट्रपति भवन के पदाधिकारियों से संपर्क बनाए हुए थे। बता दें, संशोधित कार्यक्रम के तहत राष्ट्रपति अब मंगलवार को सुबह सेना के विशेष विमान से Ranchi एयरपोर्ट पहुंचेंगी। यहां से वे सेना के हेलीकॉप्टर से सीधे खूंटी जाएंगी। वहां राष्ट्रपति भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली उलिहातू स्थित उनके घर जाकर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगी और उनके परिजनों से मुलाकात करेंगी। इसके बाद खूंटी के बिरसा कॉलेज में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होंगी। Ranchi एयरपोर्ट से सीधे खूंटी के उलिहातू जाएंगी राष्ट्रपति। Jharkhand sthapna Divas एवं जनजातीय गौरव दिवस पर आयोजित राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के कार्यक्रम में बड़ा बदलाव हुआ है। रविवार को देर शाम राष्ट्रपति सचिवालय की ओर से उनका जो कार्यक्रम जारी किया गया, उसके मुताबिक राष्ट्रपति न तो राजधानी Ranchi के मोराबादी में आयोजित कार्यक्रम में शामिल हो रही हैं, न ही खूंटी में आयोजित होने वाले अन्य कार्यक्रम में शिरकत करेंगी। बता दें, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की Jharkhand और मध्य प्रदेश यात्रा के लिए जो कार्यक्रम जारी किया गया है, उसमें बताया गया है कि सुबह छः बजकर पंद्रह मिनट पर महामहिम द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति भवन से रवाना होंगी और शाम पाँच बजकर पच्चीस मिनट पर वह मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में राजभवन पहुंचेंगी। कार्यक्रम के मुताबिक पालम एयरपोर्ट से महामहिम भारतीय वायुसेना के विमान से Jharkhand के लिए उड़ान भरेंगी। वहीं Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर पहुंचने पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को गार्ड ऑफ ऑनर दिया जाएगा। यहां से भारतीय वायुसेना के एम आई सत्रह हेलीकॉप्टर से वह खूंटी जाएंगी। खूंटी के उलिहातू गांव में भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली पर जाएंगी और महान स्वतंत्रता सेनानी को श्रद्धांजलि देंगी। राष्ट्रपति पंद्रह को Jharkhand में सुरक्षा में तैनात रहेंगे चार हजार जवान। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे की तैयारी अंतिम चरण में है। राष्ट्रपति की यात्रा के मद्देनजर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। चार हजार अतिरिक्त जवानों की तैनाती की गई है। खूंटी में सुरक्षा के विशेष इंतजाम भी किए गए हैं। खूंटी जिला के संवेदनशील इलाकों में स्थित जंगलों में कई दिनों तक कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया गया। वहीं जंगलों में सुरक्षा बल के जवानों को मुस्तैद रहने के लिए कहा गया है। बता दें, राष्ट्रपति की यात्रा के मद्देनजर उनकी सुरक्षा में तैनात किए गए पुलिसकर्मियों को रविवार को Ranchi के मोराबादी मैदान में ब्रीफ किया गया। पुलिसकर्मियों से कहा गया है कि वे सुरक्षा में किसी प्रकार की कोताही न बरते। सुरक्षा में लगे पुलिसकर्मी अपने पास पानी के बोतल और मोबाइल फोन भी नहीं रख पाएंगे।
राष्ट्रपति के लिए मेडिकल टीम का गठन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे को लेकर दो दिनों तक 14 और 15 नवंबर तक स्वास्थ्य विभाग ने फुल प्रूफ तैयारी कर ली है। राष्ट्रपति के दौरे के लिए उनके ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव की चार यूनिट और दो डोनर को कारकेट में शामिल एंबुलेंस में तैयार रखने का आदेश दिए गए हैं। राष्ट्रपति के Jharkhand दौरे के मद्देनजर दो कार्डियक एंबुलेंस के साथ ही चौबीस सदस्यीय चिकित्सा दल को खास तौर से तैनात कर दिया गया है। पहले दस्ते को उनके आगमन के दौरान बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर तैनात रहने के लिए कहा गया है। नितिन गडकरी देंगे सोन नदी पर पुल का तोहफा। Jharkhand sthapna Divas से एक दिन पहले लोगों को सोन नदी पर पुल का तोहफा मिलेगा। बिहार के रोहतास जिले के पंडुका एवं Jharkhand के गढ़वा जिले के श्रीनगर को मिलाकर सोन नदी में बनने वाली अति महत्वपूर्ण पुल निर्माण की आधारशिला सोमवार 14 नवंबर को रखी जाएगी। वहीं केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी इसका शिलान्यास करेंगे। बता दें 210 करोड़ की लागत से 2.15 लंबा पुल बनाया जाएगा। यह पुल बिहार, Jharkhand, छत्तीसगढ़ एवं उत्तर प्रदेश राज्य की सीमा को जोड़ेगा। यह सड़क गढ़वा जिले के नगर उटारी एनएच पचहत्तर से शुरू होकर इस पुल को पार करते हुए बिहार के रोहतास जिला अंतर्गत पंडुका से अकबरपुर एनएच एक सौ उन्नीस से जुड़ जाएगा। हजारीबाग में एक पुलिसकर्मी की हुई पिटाई, हुआ सस्पेंड। हजारीबाग के पुलिस केंद्र में प्रतिनियुक्त एक पुलिसकर्मी नीलकमल सिंह को चुरचू क्षेत्र के ग्रामीणों ने जमकर पिटाई कर दी। नीलकमल पर चुरचू थाना के समीप रहने वाली एक विधवा के साथ अवैध संबंध होने का आरोप लगाया है। ग्रामीणों की पिटाई से घायल पुलिसकर्मी को चुरचू थाना की पुलिस ने शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती करवाया है। वहीं एसपी मनोज रतन चौथे ने आरोपी पुलिसकर्मी को तत्काल निलंबित कर दिया है। मामले की जांच विष्णुगढ़ एसडीपीओ अनुज उरांव को सौंपा गया है। ग्रामीणों के अनुसार पुलिसकर्मी नीलकमल चुरचू थाना क्षेत्र में प्रतिनियुक्त था। इसी क्रम में एक विधवा के घर आना जाना रहता था। पीएम आवास पूरा करने में पलामू जिला अव्वल। पलामू जिले के विकास में ग्रामीण विकास से संबंधित योजनाओं का भरपूर सहयोग मिला है। जिले में पिछले कुछ वर्षों में कई योजनाओं को धरती पर सफलता के साथ उतारा गया। मनरेगा के तहत जिले में स्थानीय खिलाड़ियों के प्रतिभा को निखारने को लेकर वीर शहीद पोटो हो खेल विकास योजना अंतर्गत जिला के प्रत्येक पंचायतों में खेल का मैदान निर्माण कराया जा रहा है। जिले में 324 खेल मैदान को चिन्हित करते हुए कार्य प्रारंभ किया गया है, जिसमें एक सौ इकसठ खेल के मैदान का निर्माण कार्य पूरा भी हो चुका है। वहीं शेष पर कार्य भी अंतिम चरण में है। बता दें, उपायुक्त व उप विकास आयुक्त मेघा भारद्वाज के नेतृत्व में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवास को पूर्ण करने में भी भारी तेजी आई है, जिसका परिणाम है कि सितंबर व अक्टूबर माह में प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत आवास पूर्ण करने के मामले में पलामू पूरे राज्य में अव्वल रहा है।
मुख्यमंत्री ट्राइबल रिसोर्ट सेंटर का 16 नवंबर को करेंगे अनावरण। जेवियर समाज सेवा संस्थान में मुख्यमंत्री Hemant Soren tribal resource centre का अनावरण 16 नवंबर को करेंगे। वहीं doctor Kumar Suresh Singh tribal resource centre का उद्घाटन करेंगे। इस कार्यक्रम में सम्मानित अतिथि के तौर पर वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव और राज्यसभा सदस्य डॉक्टर महुआ माझी भी मौजूद रहेंगी। इसके अलावा डॉक्टर कुमार सुरेश सिंह की धर्मपत्नी बिमलेश्वर देवी और पुत्र ध्रुव शिव समेत अन्य परिजन भी उपस्थित रहेंगे। उन्नीस सौ बत्तीस खतियान को लेकर मधु कोड़ा करेंगे आंदोलन। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री मधु कोड़ा फिर से चर्चा के केंद्र में हैं। हेमंत सोरेन सरकार के उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीयता नीति का उन्होंने खुलेआम विरोध किया है। पूर्व में उन्होंने इस संबंध में सरकार को सचेत किया था। उन्हें भरोसा था कि उनकी बात सुनी जाएगी। उनका कहना है कि तीनों जिलों पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां को मिलाकर बने कोल्हान प्रमंडल के लोग उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर बनी स्थानीयता नीति का लाभ नहीं उठा पाएंगे। वे खतियानी होते हुए भी प्रवासी की परिधि में आएंगे। वे इसे लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से भी मिले। उन्हें भरोसा था कि उनकी बात गंभीरता से ली जाएगी। अब इससे संबंधित विधेयक विधानसभा में पारित होने के बाद उनके तेवर तल्ख हैं। स्थानीयता नीति का बीजेपी करेगी समर्थन, हेमंत सोरेन लागू करके दिखाए। निशिकांत दुबे। गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने रविवार को dumka में पत्रकारों से बातचीत की। उन्होंने कहा है कि हेमंत सरकार के उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता नीति और पिछड़ों को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिए जाने से संबंधित विधेयक का भाजपा आंख बंद कर समर्थन करेगी। साथ ही उन्होंने तंज भी कसा है कि हेमंत सरकार सचमुच यह नीति लागू करना चाहती है तो आज की तिथि से लागू करके दिखाए। नीति में सिर्फ तृतीय और चतुर्थ वर्गीय श्रेणी ही क्यों, इंजीनियर, चिकित्सा, डीएसपी, बीडीओ जैसे पदों को भी शामिल करे। राष्ट्रपति का देवघर दौरा रद्द, भक्तों के लिए सामान्य रूप से खुला रहेगा बाबा का दरबार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 15 नवंबर को Jharkhand sthapna Divas के अवसर पर राजधानी Ranchi में प्रस्तावित मुख्य कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगी। रविवार की शाम में अचानक उनके कार्यक्रम में व्यापक बदलाव किया गया। इसके तहत राष्ट्रपति का देवघर जाने का कार्यक्रम भी रद्द हो गया है। राष्ट्रपति अब सिर्फ खूंटी के निर्धारित कार्यक्रम में ही शामिल होंगी। इसकी जानकारी राष्ट्रपति भवन से राज्य सरकार को दी गई। बता दें, राष्ट्रपति का कार्यक्रम स्थगित होने की वजह से सोमवार को भी बाबा बैद्यनाथ का दरबार आम भक्तों के लिए पूर्व की तरह यथावत खुला रहेगा। महामहिम राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का बाबा दरबार में आने का कार्यक्रम स्थगित हो गया है। बर्ड फ्लू के संभावित खतरे से निपटने के लिए विभाग अलर्ट। Jharkhand में बर्ड फ्लू के किसी भी संभावित खतरे को टलने के लिए पशुपालन विभाग और institute of animal health and product ने कमर कस ली है। दिसंबर से कुक्कुटों का सैंपल लेकर जांच के लिए कोलकाता के लिए भेजा जाएगा। Ranchi के कांके स्थित institute of animal health and production के निदेशक डॉक्टर विपिन महथा ने इसके लिए सभी जिला कुक्कुट पदाधिकारी को निर्देश जारी कर दिया है।
शिक्षा का हब बन रहा गुमला जिला। गुमला जिले के छात्र शिक्षा के क्षेत्र में ऊंची उड़ान भर रहे हैं, क्योंकि गुमला में कई बड़े शिक्षण संस्थान खुले हैं, जहां हजारों छात्र शिक्षा ग्रहण कर अपने भविष्य की ओर बढ़ रहे हैं। यूँ कहा जाए तो Jharkhand राज्य गठन के बाद गुमला जिला हब बन गया है। यहाँ चार बड़ी कॉलेज खुली है। गुमला से तीन किलोमीटर दूर चंदाली में पॉलिटेक्निक कॉलेज, जसपुर रोड काली मंदिर गुमला के सामने फिशरी कॉलेज, सदर अस्पताल गुमला परिसर में जीएनएम नर्सिंग कॉलेज व गुमला से पाँच किलोमीटर दूर सीलम घाटी में आईटीआई कॉलेज है, जहां हजारों छात्र छात्राएं शिक्षा व रोजगार प्राप्त करने वाले शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। Jharkhand प्रांतीय मारवाड़ी सम्मेलन। राज्यपाल रमेश बैस ने Jharkhand प्रांतीय मारवाड़ी सम्मेलन के अष्टम अधिवेशन के उद्घाटन अवसर पर Ranchi के मारवाड़ी भवन में कहा है कि असहाय गरीबों एवं वंचित के लिए किए जाने वाला काम ही सच्ची समाज सेवा है। समाज की सेवा करने वाले को तो ही भावी पीढ़ी भी याद रखती है। समाज सेवा का अवसर व्यक्ति को जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में मिलता है। रायपुर के अस्पतालों में उपचार कराने वाले मरीजों के परिजनों के रहने के लिए वहां के मारवाड़ी समाज ने जी प्लस फोर भवन का निर्माण कराया। एम्स एवं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मेमोरियल अस्पताल में भी यह सुविधा है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के Ranchi पशु चिकित्सा कॉलेज में इस वर्ष नहीं होगा दाखिला। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के अधीन संचालित Ranchi पशु चिकित्सा महाविद्यालय में इस साल नामांकन नहीं होगा। वेटनरी काउंसिल ऑफ इंडिया ने इस संस्थान में संचालित BSc in veterinary and animal husbandry में वर्ष 2022-23 में नामांकन की अनुमति नहीं प्रदान की है। बिरसा कृषि विश्वविद्यालय ने इसकी जानकारी कृषि एवं पशुपालन विभाग को दे दी है। धन्यवाद।